हाद तोस्तों मैं दिपी का आप सब का मेकैनिकल स्टेडी की तरफ से स्वागत करती हूँ आज अपन शुरुबात करते हैं नेक्स अपना टोपिक नेक्स जो सब्जेक्ट है अपना अगुर रहेगा बायलोजी इस वीडियो में अपन डिसकस कर लेता है कि हम बायलोजी के कौ यानि कि जीवधारियों का वरगी करण जितना exam point of view से important है सिर्फ उतना ही हम इसमें डिसकस करेंगे second topic रहेगा cells यानि कि कोशिका के बारे में first chapter रहेगा classification of organism second chapter जो रहेगा वो रहेगा cells यानि कि कोशिका के बारे में फिर अपन बात करते हैं next फिर अपन biology को दो पार्ट में पढ़ेंगे इन दोनों chapter के बारे में हम पढ़ेंगे plant kingdom और animal kingdom ठीक है यह रहेगा first chapter second chapter उसके बाद हम शुरुवाद करेंगे किस से plant kingdom यानि कि पादब जगत से इसमें अपना next topic जो रहेगा plant kingdom में वो topic रहेगा सबसे पहले plant tissue यानि कि पादब उत्तक हम important topic ही याँ पर cover करेंगे केवल plant tissue हम पूरा chapter detail से पढ़ने की ज़रब नहीं है हमें जितना knowledge होना चाहिए exam point of view से उतना ही अपन cover करेंगे तो third chapter रहेगा अपना plant tissue फॉर्थ चेप्टर रहेगा plant nutrition in plant पादब पो में portion फिफ्थ चेप्टर रहेगा plant hormones फिफ्थ चेप्टर रहेगा plant disease यानि की पादबो में रोग ठीक है फ्लांट किंग्डम में चार टोपिक जो सबसे इंपोर्टन है जो हमें करने है वो है plant tissue, nutrition in plant, plant hormones और plant disease इन वाले टोपिक से काफे कुशन आते हैं फ्लांट किंग्डम में तो इन टोपिक को अच्छे से कवर करेंगे इन टोपिक को कवर करने के बाद आपन शुरुआत करेंगे animal kingdom से यानि की janthujaagat ठीक है पादब जगत के बारे में next रहेगा अपना animal kingdom जिसमें सबसे पहला आपना topic रहेगा animal tissue next next topic रहेगा 7th नंबर जो चप्टर पन डिस्कस करेंगे वो होगा animal tissue next होगा nutrition in animal जीवो में portion nutrition in animal फिर रहेगा system of human body system of human body लास्ट में आएगा animal disease जीवो में रोग लास्ट टोपिक रहेगा animal disease ठीक है यह मैंने broad एक criteria आपको यहां पर बताया जिसमें मैंने बताया कि अपन basically जो discuss करेंगे वो biology पूरी cover हो जाएगी इन 10 टोपिक में अब मैं system of human body है इसमें सब topic बता जती हूँ जो हमें discuss करने हैं जिन में सबसे पहला अपना topic रहेगा पांचन तंतर यानि की digestive system हम यह बात करते है system of human body की इसको अपन discuss करेंगे सब topic में divide करके इसमें सबसे पहला topic अपन पढ़ेंगे पांचन तंतर यानि की digestive system next रहेगा अपना सवशन तंतर नेक्स्ट रहेगा अपना सवशन तंतर यानि की second होगा सवशन तंतर यानि की respiratory system next उत्सर्जन तंतर यानि की excretory system उत्सर्जन तंतर यानि की excretory system next रहेगा अपना तंतर का तंतर यानि की nervous system तंतर का तंतर यानि की nervous system उसके बाद रहेगा अपना परी संचरन तंतर यानि की circulatory system परी संचरन तंतर यानि की circulatory system उसके बाद रहेगा अपना कंकाल तंतर यानि की skeleton system फिर रहेगी अंतर स्त्रावी गन्थी फिर रहेगा कंकाल तंतर यानि स्केलतन सिस्टम और अंतर स्त्रावी तंतर जिसको बोलेंगे अपन एंडोक्राइन सिस्टम इंडोक्राइन सिस्टम ठीक है तो इतने अपने पास टोपिक रहेंगे जिनको हमें कंप्लीट यहां पर करना होगा अब हर दिन अब एक टोपिक को लेके चलेंगे तो जनवरी एंड तक हमारी बाइलोजी भी कंप्लीट हो जाएगी तो बाइलोजी में टोपिक होए टोटल 10 तो हेडिंग होगी 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 टोटल जो टोपिक है वो है 16 बाइलोजी के इन सबको अपन वन बाइवन कवर करेंगे फर्स रहेगा अपना classification of organism और cell उसके पाद हम इसे दो पार्ट में पढ़ेंगे सबसे पहले कवर करेंगे अपन प्लांट kingdom जिसमें पादब जगत के regarding topics अपन डिसकस करेंगे फर्स टोपिक रहेगा प्लांट tissue पातब उत्तक नेक्स रहेगा nutrition in plant यानि की पादपो में portion animal tissue, next nutrition in animal, system of human body जिसमें बहुत सारे topics हमें discuss करने होंगे digestive system, respiratory system, excretory system, nervous system, circulatory system, skeleton system and last endocrine system फिर अपन लास्ट टोपिक डिसकस करेंगे वो करेंगे animal disease तो इन सब टोपिक को अपन डिसकस करेंगे biology में सबसे पहला topic जो हमें discuss करना है वो है classification of organisms